नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सागर है और स्वागत है आप सभी का यस्दी नौलेज अटा यूटूब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप गूगल डॉकुमेंट में इमेज इंसेट कर सकते हैं तो शुरू से अंतक वीडियो को देखते रहें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चाहते हैं कि इस तरह के वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लिजे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते अपने computer screen को तो चलिए वीडियो को start करते हैं यहाँ पर आपको जहाँ पर पीच आए आप वहाँ पर image insert कर सकते हैं तो मैं headline one के नीचे image insert कर देता हूँ तो यहाँ पर आपको image का tab दिखाए देगा उस पर आपको upload form computer से आप image कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं मैं यहाँ आपको जो image आए ऐक सरे कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं लुट को भू सोब करता हो इंसर्ट कर देता हो यां प्याप इंसर्ट का बटन शो कर रहा हुआ उस पे क्लिक कीज़े है यहां पीमेज अपलोड हो रही है तो उसके बाद आप इमेज का साइज भी छोटा कर सकते है आपको से आप, यहां से मैं अभी image का size च्छोटा कर रहा हूँ, यहां देखिए, ओके आपको और कम यहां ज्यादा करना है तो आप कर सकते हैं, यहां पर ज्यादा किया, यहां पर मैंने थोड़ा कम किया, उसके बाद आप inline में image ला सकते हैं, prep text में image ला सकते हैं, break text भी कर सकते हैं, behind text image ला सकते हैं, और in front of text यहां पर भी image ला सकते हैं, इसमें advanced option भी है, size and rotation, adjustment, all image options, यह सब हम बात में देखेंगे, आज के लिए बस इतना ही तो यह वीडियो आपको कैसा लगा, नीचे comment करके बताईगे, अगर वीडियो पसंद है, तो वीडियो को like कीजे, अपने दोस्तों के साथ share कीजे, और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया, और आप चाहते हैं कि इस तरो के वीडियो देखने के लिए, तो चैनल को subscribe करके, bell icon को प्रेस के लिए, तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू